Good morning students. Hindi की क्लास में आज हम मुहावरे एवं लोकोक्तियों को जो है रीडिंग करेंगे और उनको समझेंगे। हमारी बुक का पेज नंबर 382, इस पेज पर हमें कुछ मुहावरे दिए गए हैं। इन मुहावरों को रेड कलर से लिखा गया है और सामने उनका मीनिंग है जिसको ब्लू कलर से लिखा है और फिर वाक्य में प्रयोग। तो इस तरह से हम मुहावरे के साथ उसका अर्थ समझेंगे और उसका वाक्य प्रयोग करेंगे। SA2 यानी कि जो आपके समेटिव एग्ज़ाम होते हैं उसके लिए हम 15 मुहावरे जो हैं उनको डिस्कस करेंगे। ये हमारे एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर 9, कान भरना। कान भरना मीन्स निंदा करना या चुगली करना। किसी व्यक्ति को किसी दूसरे व्यक्ति की चुगली करना या फिर उसके खिलाफ निंदा करना। वाक्य प्रयोग, यह नौकर हमेशा अपने मालिक के कान भरता रहता है। यानी कि कोई नौकर है जो अपने मालिक के हमेशा कान भरता रहता है, यानी कि दूसरे और नौकर होंगे तो उनके लिए चुगली करता है या किसी ना किसी की बुराइयां करता रहता है। तो कान भरने का अर्थ क्या हुआ? निंदा करना या चुगली करना। नंबर 10, कोल्हू का बैल होना। कोल्हू का बैल होना मीन्स बहुत परिश्रमी होना। जो कोल्हू होता है वहाँ पर जो बैल है वो बहुत ज़्यादा परिश्रम करता है, तो उसी से रिलेटेड कि जो बहुत ज़्यादा परिश्रम करे उसके लिए हम किस मुहावरे का प्रयोग कर सकते हैं? कोल्हू का बैल। वाक्य प्रयोग, क्या मैं कोल्हू का बैल हूँ जो आप हर समय मुझे काम करने को कहते हैं? कोई कह रहा है कि क्या मैं कोल्हू का बैल हूँ जो आप मुझे बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के लिए यानी कि काम करने के लिए कहते हैं। नंबर 12, बाल बाल बचना यानी कि कठिनता से बचना या मुश्किल से बचना। जैसे कार दुर्घटना में वह बाल बाल बच गया। कार दुर्घटना में कोई व्यक्ति जो है वो बहुत ही कठिनता से बच गया, वरना उसका एक्सीडेंट हो जाता। डन। नंबर 14, घाव पर नमक छिड़कना। घाव पर नमक छिड़कना का अर्थ है दुखी को और सताना। जब हमें चोट लग जाती है या कोई घाव हो जाता है, अगर उस पर नमक बाय मिस्टेक भी नमक डल जाए तो उससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा जलन होती है। एक तो हमारा घाव है उसमें पेन हो रहा है और अगर उसके ऊपर नमक डाल दिया जाए तो वो और ज़्यादा हमें कष्ट देता है। तो इसलिए कोई दुखी है यानी कि घाव है और उस पर नमक छिड़का गया है यानी कि उस दुखी व्यक्ति को और ज़्यादा सताया जाना।
समझ गए? इसका वाक्य प्रयोग, मेरे घाव पर क्यों नमक छिड़क रहे हो? देखते नहीं मैं कितना परेशान हूँ। कोई व्यक्ति कह रहा है कि मेरे घाव पर यानी कि मुझे क्यों परेशान कर रहे हो? तुम देख रहे हो कि मैं वैसे ही कितना परेशान हूँ। तो इसका मीनिंग ये है। नेक्स्ट है नंबर फिफ्टीन, चांदी होना। चांदी होना मीन्स अत्यधिक लाभ होना। वाक्य प्रयोग, कुछ वस्तुओं के मूल्य एकाएक बढ़ने के कारण लाला जी की चांदी हो गई। यानी कि कुछ वस्तुएँ हैं, उसके जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए तो जो दुकानदार है, लाला जी को दुकानदार भी कहा जा, दुकानदार को जो है लाला जी भी कहते हैं गाँव में तो उसकी जो है चांदी हो गई, यानी कि उसको बहुत ज़्यादा लाभ होने लगा। नंबर सेवनटीन, बाग बाग होना। बाग बाग होने का मतलब होता है अत्यंत प्रसन्न होना। बहुत दिन बाद पुत्र से मिलकर माता पिता का दिल बाग बाग हो गया। यानी कि माता पिता जब अपने पुत्र से बहुत दिनों बाद मिले तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो गए। नंबर नाइनटीन, टांग अड़ाना, रुकावट डालना। किसानों को सरकारी मदद मिल जाती, लेकिन अधिकारी ने टांग अड़ा दी। टांग अड़ाना मीन्स किसी के कार्य में बाधा उत्पन्न करना या उसमें रुकावट डाल देना। तो जो किसान हैं उनको सरकार से कुछ हेल्प मिल जाती, लेकिन जो अधिकारी थे उन्होंने अपनी टांग अड़ा दी, यानी उनके काम में समस्या उत्पन्न कर दी। नंबर टेन, दाल न गलना। दाल न गलना मीन्स बात ना बनना। जब तक यह अफसर है तब तक किसी की दाल नहीं गलने वाली। यानी कि कोई ऑफिसर है, जब तक वो ऑफिसर उस पोस्ट पर है तब तक वो कोई गलत काम नहीं होने देगा, यानी कि जो गलत काम करते हैं उनका कोई काम नहीं होगा। इस तरह से उनकी जो बात है, जो काम है वो नहीं होंगे। नेक्स्ट, नौ दो ग्यारह होना। नौ दो ग्यारह होना मीन्स भाग जाना। पुलिस की गाड़ी की आवाज़ सुनकर चोर नौ दो ग्यारह हो गए, यानी जब पुलिस की गाड़ी की आवाज़ सुनी तो चोर भाग गए। नंबर ट्वेंटी थ्री, आसमान सर पर उठाना, शोर मचाना, बल्कि अत्यधिक शोर मचाना। बहुत ज़्यादा जब शोर मचाते हैं तो उसको कहते हैं आसमान सर पर उठाना। अध्यापक के कक्षा के बाहर जाते ही छात्रों ने आसमान सिर पर उठा लिया। मोस्टली आपके साथ भी होता है या टीचर्स ने आपके साथ भी इस मुहावरे का प्रयोग किया होगा कि अभी मैं बाहर गई थी, इतने में तुमने आसमान सर पे उठा के रखा है। तो इस तरह के जो सेंटेंस है आप अपनी क्लास में सुनते भी होंगे।
जब आप बहुत ज़्यादा शोर करते हैं तो कौन सा मुहावरा प्रयोग किया जाता है? आसमान सर पर उठाना। Next page page number three eight three. मुहावरा नंबर ट्वेंटी फोर, नाक रगड़ना। नाक रगड़ना मीन्स माफ़ी मांगना। चाहे तुम कितनी नाक रगड़ो, परंतु तुम्हारी गलती माफ़ करने लायक नहीं है। किसी ने कोई मिस्टेक की है तो उसको कहा गया है कि तुम कितनी भी माफ़ी मांग लो, लेकिन तुम्हारी जो गलती है वो माफ़ी लायक नहीं है। नंबर ट्वेंटी फाइव, आँखों का तारा। आँखों का तारा मीन्स बहुत ही ज़्यादा प्रिय होना, प्रिय मीन्स प्यारा। अक्षय तो अपनी, अक्षय तो सभी की आँखों का तारा है। कोई व्यक्ति है अक्षय, वो सभी को बहुत प्यारा है। नंबर ट्वेंटी नाइन, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, यानी कि अपनी प्रशंसा स्वयं करना। प्रशंसा मीन्स तारीफ। निधि को जब भी देखो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनती रहती है, यानी कि जो निधि है वो अपनी तारीफ खुद करती रहती है दूसरों के सामने। नंबर थर्टी, मुंह में पानी भराना, खाने को ललचाना। जब हम कोई अपनी पसंद की डिश देखते हैं या कोई अच्छी सी स्मेल आती है हमें खाने की, तो क्या होता है, हमारे मुंह में पानी आ जाता है, यानी कि हमारा मन करने लगता है उसको खाने का। अपनी मनपसंद मिठाई देखकर उसके मुंह में पानी भर आया। डन। तो स्टूडेंट्स, जो मैंने आपको ये मुहावरे कराए हैं नंबर नाइन से थर्टी तक, उनमें जिनको मैंने टिक किया है, इन मुहावरों को आप अपने रजिस्टर में लिखेंगे, मुहावरा लिखेंगे, सामने उसका अर्थ लिखेंगे और नेक्स्ट लाइन में वाक्य में प्रयोग भी उसको करेंगे। तो इस तरह से आपको ये सभी जो मुहावरे हैं इनको अपने रजिस्टर में लिखना है। और अब आपके एग्ज़ाम भी आने वाले हैं तो इनको साथ-साथ लर्न भी करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम इसी चैप्टर का जो सेकंड पार्ट है लोकोक्ति, इनको जो है अपनी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you and have a nice day.